Hello students, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आप लॉकडाउन स्पेशल में chapter number ten halo alkane और हेलो एरीन का पढ़ रहे थे, जिसमें हमने Halo alkanes चला रखा था। Halo alkanes में आप सात वीडियो पहले देख चुके हैं, ये आठवीं वीडियो है और जिसने सात वीडियो नहीं देखी है, निवेदन है कि उनको भी देखें, जिससे कि आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे और आपकी समझ में ज़्यादा आए। अब यहाँ पर जो है ना, Halo alkanes में टॉपिक चल रहा था Di Halogen व्युत्पन्न। Di Halogen व्युत्पन्न, व्युत्पन्न का मतलब यानी यौगिक। तो Di Halogen व्युत्पन्न में आप लोग पीछे के जो चैप्टर नंबर सात कह दो, सॉरी पार्ट नंबर सात कह दो, तो पार्ट नंबर सात तक आप इसकी बनाने की विधियों तक पहुंच गए थे। आज मैं बतलाने वाला हूं इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में क्या है? फिजिकल प्रॉपर्टीज़, अब फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में क्या है? फिजिकल प्रॉपर्टीज़ आपको पता है ना, भौतिक गुण कहते हैं इसको। तो इसकी जो गंध है ना, किसकी गंध? Di Halogen यौगिकों की। इसकी जो गंध है मधुर गंध होती है, तो इसकी गंध मधुर होती है, मीठी सी लगती है, थोड़ी सी मन को लुभावनी वाली लगती है, मधुर होती है। दूसरा पॉइंट क्या है इसका, इधर लिख देते हैं, थोड़ी सी जगह की बच जाएगी। ये जल से भारी होते हैं, थोड़ा सा गाढ़ा पदार्थ है, जल से भारी होते हैं। तीसरा पॉइंट क्या है, बहुत सरल है पॉइंट, देखिए याद करने में कोई दिक्कत ही नहीं है। ये जल में अघुलनशील होते हैं, हाइड्रोजन बंध नहीं बनाते इसलिए अघुलनशील है। ये जल में अघुलनशील होते हैं, मैं लिख दे रहा हूं जिससे कि आपको याद करते बने। लेकिन अब जो जल में अघुलनशील होते हैं वो किसमें घुलनशील होते हैं? कार्बनिक विलायकों में। लेकिन कार्बनिक विलायकों में, कार्बनिक विलायकों में घुलनशील होते हैं। तो ये तो क्या हो गया भाई, आपकी फिजिकल प्रॉपर्टीज, भौतिक गुण। तो ये दो तीन पॉइंट हैं, इनको आराम से याद कर लेना, ऐसे याद कर लेना, मधुर गंध वाले, जल से भारी, जल में अघुलनशील, कार्बनिक विलायकों में घुलनशील, एक लाइन में बना लेना और इसको याद कर लेना। अब हम लोग ले ले रहे हैं Di Halogen व्युत्पन्नों की रासायनिक अभिक्रियाएं। तो रासायनिक अभिक्रियाओं में हम कौन-कौन सी रासायनिक अभिक्रियाएं पढ़ेंगे? एक तो पढ़ेंगे हम जलीय KOH के साथ अभिक्रिया, या हम लोग इसको कह देते जल अपघटन अभिक्रिया, जल अपघटन अभिक्रिया पढ़ेंगे। रासायनिक अभिक्रिया में तीन ही हैं इसमें। दूसरी हम लोग पढ़ेंगे वी हाइड्रो, वी हाइड्रो हैलोजनीकरण अभिक्रिया। तीसरी आप पढ़ने वाले हैं वी हैलोजनीकरण अभिक्रिया, हैलोजनीकरण अभिक्रिया। तो बच्चों हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करेंगे सबसे पहले जल अपघटन अभिक्रिया। तो तीन रिएक्शंस हैं, इनके बारे में चलेगी चर्चा हमारी आपकी। तो इसमें सबसे पहले जो आती है बात वो है जल अपघटन अभिक्रिया। जल अपघटन अभिक्रिया। तो यहां पर अगर हम लोग क्या करें, जो Di Halogen व्युत्पन्न है, Di Halogen व्युत्पन्न है, इनकी अभिक्रिया करें किसके साथ, जलीय KOH हो या AgOH हो, तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या सिल्वर हाइड्रोक्साइड के साथ में हम लोग अभिक्रिया करें, वो भी कैसा होना चाहिए, जलीय होना चाहिए, जल होना चाहिए। जल होगा तो जल में क्या है, ये OH आयन यानी निगेटिव, इनकी मात्रा जल के विलयन में अधिक होती है, अर्थात ये आगे जाकर के जुड़ते हैं। तो ये इसमें करने से क्या होगा, देखिए करने से क्या होगा, जो jam di halied है ना, jam di halied से, jam di halied से मैं इसलिए लिख रहा हूं जिससे आपकी समझ में आ जाए, jam di halied से एल्डिहाइड और कीटोन्स का निर्माण होता है। jam di halied से अब देखिए कैसे, चलिए मैं एक रिएक्शन करके दिखला देता हूं। जैसे आपने यहां पर ले लिया C H three C H C L C L. कल मैंने आपको बताया था जेम यानी एक ही कार्बन से जब दो हैलोजन परमाणु जुड़े होते हैं उसे हम लोग कह देते हैं jam di halied. अब jam di halied ले लिया आपने, इसकी रिएक्शन करी जलीय KOH। देखिए मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पर दो लिख देता हूँ, दो KOH लिख दिए, एक्वा लिख दिया या जली लिख देते हैं शुद्ध हिंदी में। इसका नाम आपको बेहतर तरीके से पता है, one one di chloro ethane, one one di chloro ethane है, <coughs> एथेन है। अब देखिए यहां पर गौर से, अब यहां पर आसानी से ये ओ एच दे रहा है, ओ एच दे रहा है तो इसके साथ में जाएगा। अब जाएगा तो क्या होगा देखना, C H three C H इसके साथ में ओ एच जुड़ जाएगा। देखिए ओ एच जुड़ गया। अब कार्बन की वैलेंसी जरूर याद रखना कि चार होती है, एक दो तीन और एक चार, लेकिन ये कैसा होता है, अनस्टेबल होता है, अस्थाई होता है। अनस्टेबल का मतलब हो गया अस्थाई है। अब ये अस्थाई है, अस्थाई होने से क्या हुआ कि यहां पर देखिए ये OH इस H के साथ मिलकर के क्या निकाल दिया, H2O निकाल दिया। अब ये H2O निकल गया। अब आप गौर से देखो यहां पे बचा क्या, सी एच थ्री बचा, सी एच बचा और O बचा। तो C H three C H O, इसे हम लोग कह देते हैं एसीटैल्डिहाइड। मैं हिंदी में लिख देता हूं जिससे आपकी ज्यादा समझ में आ जाए, एसीटैल्डिहाइड। तो ये एसीटैल्डिहाइड बन गया। देखिए इसकी स्ट्रक्चर कैसे हो गया, C S three C double bond O and H, ये एसीटैल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो गया। अगर मैं यहां पर देखिए अलग अलग स्ट्रक्चर है, अगर ये जैम तो ये भी है, अगर मैं जैम ये ले लेता, चलिए ये ले लिया हमने C L and C L, B R भी ले सकते थे आप। ये क्या हो गया, टू टू डाइक्लोरो, अब कार्बन के कितने हैं, तीन, तो क्या हो गया प्रोपेन, प्रोपेन ये ले लिया। वही रिएक्शन किसके साथ में, के ओ एच के साथ में। तो के ओ एच वैसे तो तीर के ऊपर लिख दिया जाता है, लेकिन मैं सिर्फ समझाने के लिए कि थोड़ा सा आपको बेहतर समझ में आ जाए ऐसा प्रयास है। अब यहां पर देखिए ये के पॉजिटिव है, अब ये पॉजिटिव है और ये कैसा है, निगेटिव, ये कैसे है, निगेटिव। तो अब ये क्या है, ये निगेटिव वाले तो इस पॉजिटिव के साथ निकल जाएंगे, के सी एल के रूप में निकल गए। जैसे यहाँ पर आपने निकला था तो यहाँ पर आप लिख देना टू के सी एल, यहाँ पर भी क्या निकल गया, टू के सी एल निकल गया। तो इसके लिखने की आज ज़रूरत नहीं होती क्योंकि मेन प्रोडक्ट लिखा जाता है और बाई प्रोडक्ट को हम लोग नहीं लिखते, लेकिन यहाँ पर हमने लिख दिया है जिससे कि आपकी समझ में बेहतर आ जाए। तो माइनस टू के सी एल हो गया। अब यहाँ पर आप देखिए जहाँ पर ये कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये इस कार्बन से जुड़ा हुआ है, इससे जुड़े हुए हैं सी एल और सी एल। अब सी एल सी एल निकल गए। अब ये निगेटिव वाले जो ओ एच है ना, ये आकर के यहाँ पर जुड़ जाएंगे और जुड़े क्या बन गई position C S three C O H O H C S three.
अभी आपने ऊपर देखा था, क्या लिखा था हमने, ये अस्थाई है, बहुत ही ज़्यादा अनस्टेबल है, रुकता नहीं है, तुरंत ही टूट जाता है। देखिए ये OH यहाँ से और एक H यहाँ से, अब ये क्या निकल गया, जैसे यहाँ पर H2O निकला था उसी तरीके से H2O निकल जाता है। जगह की कमी की वजह से मैं यहाँ लिख देता हूँ सी एच थ्री सी, देखिए double bond O C H three, आपको दिखलाई दे रहा होगा। तो ये क्या बन गया, इसका नाम है एसीटोन। क्या नाम है इसका, एसीटोन, कार्बोनिल कंपाउंड है। तो ये एसीटोन का फॉर्मेशन हो जाता है। तो दो बात आपके साम-, सामने आ गई कि jam di halied से हम एल्डिहाइड और कीटोन का निर्माण करते हैं। एक बार फिर से समझ लीजिए, आपने क्या लिखा था, वन वन डाइक्लोरोएथेन, के सी एल निकाल दिया था, के सी एल निकालते ही अस्थाई पोजीशन प्राप्त हो गई थी, संक्रमण अवस्था प्राप्त हो गई थी, ये तुरंत ही निकल जाती है और एच टू ओ निकल जाता है, और एच टू ओ निकलते ही क्या बन गया, एसीटैल्डिहाइड। ऐसे ही यहाँ पर क्या निकल, क्या बन गया था, एच टू ओ निकलते ही एसीटोन का फॉर्मेशन हो गया था। तो बस याद रखना कि वन वन डाइक्लोरोएथेन से एसीटैल्डिहाइड हमें प्राप्त हुई और टू टू डाइक्लोरोप्रोपेन से हमें एसीटोन प्राप्त हुआ। अब यहाँ पर जैम की बात थी, अगर हम लोग विशनल डाई हैलाइड ले लें, विशनल di halied, vicinal di halied का मतलब समझते हैं आप, कल मैंने आपको बतलाया था, जिन बच्चों ने पिछला वीडियो नहीं देखा जरूर देखें, नहीं तो आपको समझ में कुछ कम आएगा। विशनल, विशनल का मतलब क्या है, अलग अलग कार्बन पर, यानी निकटवर्ती कार्बन पर जब उपस्थित होते हैं हैलोजन परमाणु तो उसे हम लोग विशनल कहते हैं। तो यहाँ पर वन और टू, तो क्या हो गया, one comma two di chloro ethane ले लिया आपने। अब वन टू डाइक्लोरो एथेन ले लिया हमने, अभी आपसे कहा विशनल डाई हैलाइड है, ये डाई हैलाइड है। अब विशनल डाई हैलाइड, हाँ हम लोगों ने क्या किया, रिएक्शन की, किसकी की, के ओ एच की की। के ओ एच कौन सा, जलीय, जल अपघटन अभिक्रिया करा रहे हैं, के ओ एच जलीय। तो यहां पर आप के ओ एच, के ओ एच दो सिर्फ समझने के दृष्टि से लिख दीजिए, अदरवाइज आप तीर के ऊपर इसको एक बार ही लिख सकते हैं। तो यहां पर ये देखिए, ये के और ये सी एल, ये निगेटिव, अब आपको ध्यान है ये पॉजिटिव और ये निगेटिव, तो ये क्या बन गया जाकर के, ऐसे ही यहां पर देखिए ये पॉजिटिव और ये निगेटिव और ये निगेटिव, ये रहे निगेटिव, यहाँ पॉजिटिव है यहाँ पर आ जाएंगे और ये पॉजिटिव है, इन पॉजिटिव के साथ भी ये निगेटिव आकर के जुड़ जाएगा और ये बन जाएगा C H two O H and C H two O H. क्या नाम हो गया, पीछे कल बतलाया था, ethylene glycol, ethylene ग्लाइकॉल का फॉर्मेशन हो जाता है, एथिलीन ग्लाइकॉल का निर्माण हो जाता है। तो ये आपने रिएक्शंस कल जो ये बतलाई थी उनकी आगे की रिएक्शंस हम लोग आज केमिकल रिएक्शंस के नाम से देख रहे हैं। तो एक तो जल अपघटन हो गया, अभी हमने दूसरी क्या बतलाई, विहाइड्रोहेलोजनीकरण। तो हम लोग दूसरा नंबर ले लेते हैं। पहला नंबर समझ में आ गया होगा बहुत अच्छी तरीके से, एक दो बार कॉपी पे करके देख लेना, बिल्कुल आ जाएगा। आपकी बुक के अनुसार ही कंटिन्यू चल रहे हैं, कोई हेडिंग, अ, कोशिश कर रहे हैं कि नहीं छूटे, जिससे कि आपका कोर्स पूरा हो सके। तो दूसरा नंबर ले ले रहे हैं, वी हाइड्रो हेलोजनीकरण। देखिए पीछे आपने जलीय अभिक्रिया की थी, जल, जलीय के ओ एच लिया था। अगर हम जलीय की जगह पर सिर्फ हम लोग क्या कर दें, एल्कोहलिक के ओ एच कर दें। देखिए ये अंतर मामूली है, बच्चे नहीं समझ पाते हैं, और यहाँ पर आपको अंतर सिर्फ समझना है कि यहाँ पर जलीय होने की वजह से ओ एच की मात्रा अधिक थी, इसलिए ये ओ एच बार बार जुड़ रहा था। यहाँ एल्कोहलिक में क्या होगा, ये रिएक्शंस में भाग नहीं लेगा, सिर्फ रिएक्शन कराने के लिए भाग लेगा और हाइड्रोजन और हेलोजन का निष्कासन करेगा। तो मैं कोई एक रिएक्शन ले लेता हूं, जैसे आपने ले लिया C H three C H C L, हमने जैम जो उसमें लिया था, हमने चलिए वही ले लिया। तो इसमें क्या है कि जैसे वी हाइड्रोहेलोजनीकरण में एक एच इसका निकला, एक एच, एक सी एल ये निकला, फिर एक एच इसका निकला, एक सी एल इसका निकला। ये क्या हो गया, देखिए मैं इसके ऊपर लिख देता हूं, एल्कोहलिक के ओ एच की प्रेजेंस में रिएक्शन हुई और ये बन गया C H triple bond C H. तो अब इसका मतलब क्या हो गया, ये डेफिनेशन क्या बनी, जब हम लोग डाई हेलोजन व्युत्पन्नों की अभिक्रिया किसके साथ, एल्कोहलिक के ओ एच के साथ कराते हैं, तो एथाइन का निर्माण या एल्काइन का निर्माण, एल्काइन <coughs> का निर्माण होता है। तो ये आपको याद हो गई, क्या होगी कि एल्कोहलिक के ओ एच की वजह से, देखिए दोनों में अंतर आ गया एल्कोहलिक के ओ एच की वजह से। चलिए हम दूसरा एक और एग्जाम्पल लेके देख लेते हैं, सी एच थ्री सी, और आपने मान लीजिए ये ले लिया सी एल, ये ले लिया C L, C H three. तो अब इसमें क्या होगा, एक एच इधर से निकलेगा और एक एच इधर से निकलेगा और आप इसको इसी तरीके से एक एल्कीन का फॉर्मेशन कर देंगे। तो ये पोजीशन हो गई। अब हम लोग अगर ये तो जैम जैम की हमने बात करी थी, एक बिशनल का एग्जाम्पल ले लेते हैं, बिशनल का एग्जाम्पल से और आपको बेहतर समझ में आ जाएगा। सी एच टू, तो ये जैम का था, दूसरा एग्जाम्पल भी मैं जैम का बतला रहा था, ये तीसरा विशनल का है जो इसकी बात कर लेते हैं। इसमें अगर आप लोग देखें एल्कोहलिक KOH की उपस्थिति में अभिक्रिया हुई, एल्कोहलिक KOH ले लिया तो एल्कोहलिक KOH में आप देखेंगे एक एच इसका निकला, एक Cl इसका निकला, एक एच इसका निकला, एक Cl इसका निकला, क्या निकल गया? टू एच सी एल। यहाँ पे भी क्या निकला? तो टू एच सी एल लिख दीजिए, अच्छा लगेगा थोड़ा सा लिखने में। तो क्या बन गया ये? C H triple bond C H. नाम आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है, क्या नाम है? एथाइन। एथाइन का फॉर्मेशन हो जाता है। तो यहां पर आपने देखा जैम और विस से एथाइन का फॉर्मेशन। तीसरा नंबर हम लोग ले लेते हैं विहैलोजनीकरण अभिक्रिया। तो विहैलोजनीकरण अभिक्रिया में हम लोग बात कर रहे थे विहैलोजनीकरण अभिक्रिया। तो दो रिएक्शंस तो आपको समझ में आ गई होगी। विहैलोजनीकरण, हैलोजनीकरण का मतलब क्या हो गया? हैलोजन का, वी का मतलब निष्कासन, तो विहैलोजनीकरण, हैलोजनीकरण अभिक्रिया। अगर पेपर में कैसे आ सकता है? देखो पेपर में दो तीन तरीके से आता है। एक तो वो ये कह देते हैं Di Halogen व्युत्पन्नों में हैलोजन का निष्कासन अभिक्रिया बतलाओ, जिसे हम विहैलोजनीकरण अभिक्रिया के नाम से जानते हैं। दूसरा क्या हो गया, वो ये कह दे रिएक्शन विद हैलोजन, किसकी? Di Halogen व्युत्पन्नों की, Di Halogen व्युत्पन्नों की, व्युत्पन्नों की जिंक के साथ अभिक्रिया बतलाओ, अभिक्रिया बतलाओ। तो पेपर है, पेपर में तो भाई क्वेश्चन घुमा करके भी देता है। अब घुमा करके देगा तो टेंशन की बात बिल्कुल नहीं है। मैं आपको एक बिल्कुल एक शॉर्ट लाइन में याद कराता हूं। जैसे एक नंबर हमने लिख दिया जैम। अगर आप jam di halide की अभिक्रिया, देखिए मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, jam di halide की अभिक्रिया, देखिए ऐसे ही याद कर लेना, jam di halide की अभिक्रिया Zn के साथ करते हैं तो इसमें जितने कार्बन हैं, जितने इसमें कार्बन हैं उससे दुगनी संख्या वाले, कितनी का संख्या वाले, दुगनी कार्बन संख्या वाली एल्कीन का निर्माण होता है। तो एक बात तो आपकी हो गई कि jam di halide से। अब दूसरा नंबर क्या आ गया, अगर विशनल हो तो, तो उसमें समान संख्या वाले कार्बन, समान संख्या वाली एल्कीन का निर्माण होता है। तो समान संख्या वाली एल्कीन का निर्माण होता है, ये याद आपको करना है। तो यहाँ पे विशनल से समान संख्या वाली एल्कीन का प्राप्त होता है, यानी कार्बन संख्या कैसी है, ये समान है, समान, ठीक है, ये शॉर्ट में लिखा हुआ है। और चलिए पहले इन दो को ले लेते हैं जिससे आपको और क्लियर हो जाए।
तो सबसे पहले ले लिया हमने jam di halied. देखिए C S three C H C L C L plus Z N. अब देखिए जेड एन आप ले रहे हो, दो ले लो, दो ले लो, और यहां पर आपने क्या लिया, one one di chloro ethane, one comma one di chloro ethane लिया हुआ है। अब वन वन डाइक्लोरो एथेन, तो इसके दो मोल ले लो, एक सी एल ये लिख दिया, उल्टा करके लिख दे रहे हैं जिससे कि आपको समझने में आसानी हो, सी एच थ्री। अब ये देखिए क्या निकलेगा, two Z N C L two निकलेगा। लेकिन एक चीज याद रखने की है, ये अभिक्रिया मेथेनॉल की उपस्थिति में होती है, मेथेनॉल की उपस्थिति में होती है, और क्या निकल जाता है, two Z N C L two निकल जाता है। तो Z N C L two निकल गया। अब बना क्या, देखिए गौर से, C S three C H, अब देखिए सी एच थोड़ा सा ब्रेक कर लेते हैं, सी एच देखिए ये तो निकल गया, C H C H three. अब दो सी एल निकले थे इधर से, दो सी एल निकले थे इधर से, कार्बन की वैलेंसी संतुलित होगी डबल बॉन्ड से, तो क्या बन गया ये, meth eth prop but, butene. कितने नंबर पर, वन टू, टू ब्यूटीन या ब्यूट टू इन, तो दोनों नाम लिख सकते हैं, ब्यूटीन टू ब्यूटीन, या आप लिख दीजिए ब्यूट टू इन, यानी दो नंबर पर डबल बॉन्ड जुड़ा हुआ है, ये एक बन गया। तो इसका मतलब देखिए आप यहां पर देखिए कार्बन संख्या कितनी है, कार्बन की संख्या है दो। इस वाले में देखिए कार्बन संख्या कितनी है, देखिए एक दो तीन और एक चार, कार्बन कितने हैं, चार कार्बन है। देखिए यहां पर दो थे, यहां पर कितने हो गए, चार। तो क्या, क्या बात हो गई कि jam di halied से जब हम जिंक की अभिक्रिया कराते हैं तो डबल कार्बन वाली एल्कीन का निर्माण होता है। ये डबल बॉन्ड नहीं है, नहीं तो डबल बॉन्ड समझ जाओ कि चार सी लिखा हुआ है, ये, ये चार कार्बन वाले, समझ में आ गया ना। अब दूसरी बात क्या आती है, अब एक नंबर ये हो गया, किसके लिए हो गया, जैम के लिए। हम लोग विशनल की बात कर लेते हैं, विशनल डाईहेलाइड। तो विशनल डाईहेलाइड में C H two C L C H two C L ये आपने ले लिया, दिखलाई दे रहा होगा ना। अब इसकी रिएक्शन जेड एन के साथ करा दो, किसकी प्रेजेंस में कराते हो, मेथेनॉल। मेथेनॉल समझते हो ना, C H three O H को कहते हैं। तो मेथेनॉल अगले चैप्टर में आएगा भी, हम आपको पढ़ाएंगे उसमें। तो methanol C H three O H की उपस्थिति में रिएक्शंस होती है। देखिए ये क्या निकल गया, देखिए निश्चित रूप से आपको पता है कि ये इलेक्ट्रॉनों को त्याग करेगा, डबल प्लस बनाता है, और ये एक सी एल माइनस, ये सी एल माइनस और ये प्लस के। तो अब यहाँ पर Z N C L two निकल गया, इसने अपने बॉन्ड को तोड़ा और यहाँ पर क्या हो गया, ये, ये बन गया जाकर के C H two double bond C H two, ethene का फॉर्मेशन हो गया, एथीन का फॉर्मेशन हो गया। तो ये आपने विष का देख लिया। अब आप कह सकते हो सर आपने बतलाया था एक और di halied, कौन सा था वो? Alpha omega, alpha omega di halide. अगर alpha omega di halied की बात करें तो di halied इसकी रिएक्शन अगर आप Zn के साथ करें in presence of methanol, methanol की उपस्थिति में अभिक्रिया करते हैं तो याद रखना साइक्लोएल्केन का निर्माण होता है, साइक्लोएल्केन का निर्माण होता है। साइक्लोएल्केन का निर्माण कैसे होगा, चलिए मैं यहां पे एक एग्जाम्पल ले लेता हूं अल्फा ओमेगा का, C H two, C H two, C L. अब यहां देखिए वन टू थ्री फोर, तो आपको कल नाम ये बतलाया भी था one four dichloro, dichloro butane. अब चार है ना, सिंगल बॉन्ड है इसलिए ब्यूटेन। इसकी रिएक्शन किसके साथ करा दी आपने? जेड एन के साथ। किसकी प्रेजेंस में कराई? मेथेनॉल के साथ करा दी। देखिए ये हो गया, क्या निकल गया, वही वाली बात, ये प्लस के, ये माइनस के, ये, ये आपस में, अ, जुड़ जाएंगे। तो अब ये जुड़ जाएंगे तो ये क्या बना देगा, ये इस तरीके की संरचना बन जाएगी। देखिए ये बन गया जाकर C H two, C H two, C H two, C H two, ये बॉन्ड जुड़ गया जाकर के, और Z N C L two निकल गया। अब यहां पर इसके ये ऐसे भी कह सकते हो, क्या नाम हो गया, साइक्लोब्यूटेन, साइक्लोब्यूटेन का फॉर्मेशन हो गया। अब साइक्लोब्यूटेन बन गया। अगर मैं इसकी जगह पर पेंटेन बनाना चाहूं तो क्या होगा, देखिए आपने ले लिया C H two, C H two, C H two, C L, C H two, C H two, C L, बिल्कुल सेम रिएक्शन है। ये, ये बुक में एग्जाम्पल दे रखा है, उसमें भी आप देख सकते हैं। मेथेनॉल, तो यहाँ पर क्या बना, ये देखिए बिल्कुल सिंपल है, ये निगेटिव के, ये पॉजिटिव के, ये निगेटिव, ये पॉजिटिव। तो अब ये क्या है, Z N C L two निकल गया, Z N C L two निकल गया, और ये बन गया जाकर के C H two, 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 और ये इससे बॉन्ड जुड़ जाता है। अर्थात हम लोग इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि ये संरचना क्या नाम हो गया इसका, साइक्लो, साइक्लो पेंटेन का फॉर्मेशन हो जाता है। बच्चों बहुत ही सरल रिएक्शंस थी और आसान है, बस प्रैक्टिस आपको दो एक बार करनी पड़ेगी। अब हम लोग लेते हैं इसके उपयोग, किसके? Di Halogen व्युत्पन्नों के उपयोग या हेलो, हेलो एल्केन्स के जो कंपाउंड्स थे उनके भी उपयोग। तो हम लोग इसमें देख सकते हैं सेलुलोज बनाने में, सेलुलोज के निर्माण में इसका उपयोग कर सकते हैं। रबर के लिए विलायक के रूप में इसका प्रयोग करते हैं, विलायक के रूप में प्रयोग कर लेते हैं। तो इस तरीके से क्या ये दो तीन चार हैं। एक हमने पीछे इसकी केमिकल रिएक्शन बतलाई थी, टेल के निर्माण में बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टेल के निर्माण में मैंने आपको याद है, टेल के निर्माण में आपको वीडियो नंबर सेवन में, वीडियो नंबर सेवन में बतला रखा है। कोई बात नहीं, अगर आप उसको देख सके तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मैं यहाँ पे फिर से बतला देता हूँ। टेल के निर्माण में ये इंपॉर्टेंट भी है, दो जगह भी आ गया ये। इसमें क्या किया था, इसमें पीवीएनए यानी सोडियम और लेड, ये मिश्र धातु है, इसकी अभिक्रिया आपने करा दी थी four C two H five B R के साथ। तो ये फोर ये ले लिए थे, तो ये ईथर की प्रेजेंस में रिएक्शन हुई थी और ये क्या हो गया था, ये बन गया जा, जा करके C two H five whole four P V. तो इसका नाम क्या हो गया, टेट्रा, इसका नाम क्या हो गया, एथिल, इसका नाम क्या हो गया, लेड टेल। तो इसको शॉर्ट नाम हो गया, थ्री पी वी निकल गए थे plus four N A B R निकल गए थे। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये सभी विधियां थी और कुछ आपके उपयोग थे। आप लोग बहुत अच्छी तरीके से बच्चों पढ़ो, हमारा आशीर्वाद है, आप बहुत आगे जाएंगे। Thank you very much.